Today's topic is class 12th economics chapter 10 part 2 unit 5 अध्याय 10 पूर्ण प्रतियोगिता तथा लाभ अधिकतमीकरण अथवा पूर्ण प्रतियोगिता में उत्पादक का संतुलन। तो चलिए आज की क्लास में शुरू करते हैं। उत्पादक का जो संतुलन होता है उसको हम दो समय के अनुसार दो भागों में बांटते हैं, अल्पकालीन संतुलन और दीर्घकालीन संतुलन। तो फिलहाल हम करेंगे सबसे पहले अल्पकाल में उत्पादक के संतुलन की विभिन्न संभावनाएं। अल्पकाल में संतुलन की स्थिति के लिए यह आवश्यक नहीं है कि फर्म को असामान्य लाभ ही हो। इसमें तीन स्थितियां हो सकती है। पहली स्थिति, जब फर्म को असामान्य लाभ फर्म को असामान्य लाभ मिल सकते हैं, जिसे इंग्लिश में बोला जाता है सुपर नॉर्मल प्रॉफिट या एबनॉर्मल प्रॉफिट, क्योंकि अल्पकाल में नई फर्में उद्योग में प्रवेश नहीं कर सकती। फर्म को सामान्य लाभ मिल सकते हैं। सामान्य लाभ मतलब जैसे नॉर्मल हालात में जो मिलते भाई पाँच परसेंट प्रॉफिट या दस परसेंट प्रॉफिट, और असामान्य जब भाई सत्तर अस्सी परसेंट प्रॉफिट मिले। उसके बाद थी हमारी फर्म को न्यूनतम हानि भी हो सकती है। भाई अल्पकाल में जैसा हमें पता है कि सभी साधन परिवर्तनशील नहीं होते, तो फर्म को लॉस भी हो सकता है थोड़े समय के लिए, क्योंकि अल्पकाल में कीमत कम होने पर भी फर्म हमेशा के लिए उत्पादन बंद नहीं करती। यह केवल थोड़े समय के लिए भी उत्पादन बंद भी करेगी तो भी उसे स्थिर लागतों की हानि तो उठानी ही पड़ेगी और यह फर्म की न्यूनतम हानि होगी। अब हम सबसे पहले जो स्थिति है उसका अध्ययन करते हैं। फर्म की तीनों स्थितियों को व्याख्या हम बारी से इस प्रकार करेंगे। सबसे पहले हमारी असामान्य लाभ या सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। एक फर्म संतुलन की स्थिति में जब तब होती है जब वह इतना उत्पादन करती है कि सीमांत आगम और सीमांत लागम लागत हो दोनों बराबर हो जाएं तथा सीमांत लागत वक्र सीमांत आगम वक्र को नीचे काटे। ये हमने पिछली क्लास में पढ़ा था, एक बार फिर से रिवाइज करवा देता हूँ मैं। फर्म के संतुलन की दो शर्तें होती हैं। ये है हमारा आगम वक्र, पूर्ण प्रतियोगिता में यही हमारा सीमांत आगम वक्र होता है, यही हमारा औसत आगम वक्र होता है। तो फर्म संतुलन में कब होगी? जहां उसकी सीमांत लागत और सीमांत आगम एक दूसरे के बराबर, और बराबर कहाँ होते हैं? जब वो एक दूसरे को काटे। तो यहाँ पर दो बिंदु होते हैं, ए और तो इस नियम के हिसाब से फर्म है वो बिंदु ए पर भी संतुलन में हो सकती है और बिंदु बी पर भी। तो पहली शर्त होती है फर्म के संतुलन की जहां सीमांत आगम और सीमांत लागत बराबर हो, तो यहाँ पर बिंदु ए और बी है। दूसरी जो शर्त थी संतुलन की, जिसे हम जो पहली शर्त को बोलते हैं हम आवश्यक शर्त या फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन, जो दूसरी शर्त थी वो थी क्या कि जो लागत कर्व होता है, ये ये जो हमारा लागत कर्व है ये आगम वक्र को नीचे से काटे। अब यहाँ बिंदु ए पर ये ऊपर से ऐसे आ रहा कर्व, तो ये ऊपर से काट रहा है, तो बिंदु ए हमारा संतुलन बिंदु नहीं है।
यहाँ से फिर ये यू की आकृति बनाता हुआ ऊपर की ओर जा रहा है, यानी इस आगम वक्र को ये नीचे से काट रहा है, तो बी जो होता है वो हमारा संतुलन बिंदु होता है। तो फर्म है बिंदु बी पर संतुलन की अवस्था में होगी ना कि बिंदु ए पर, क्योंकि पहली कंडीशन तो पूरी कर रहा है ए आर बराबर एम आर, लेकिन दूसरी शर्त को पूरा नहीं कर रहा है कि जो लागत वक्र है वो आगम वक्र को नीचे से काटे, तो नीचे से बिंदु बी पर काट रहा है। तो हमने इस चीज़ को ध्यान में रखना है। तो असामान्य लाभ, सामान्य लाभ और हानि को हम क्या से दिखाएंगे? हमें पता लाभ क्या होता है, जो हमारा आगम है, भाई जो हमारी इनकम है उसमें से जो हमारी लागत घटा दें, कॉस्ट को घटा दें, तो हमें लाभ का पता चल जाएगा। तो हम इन तीनों स्थितियों को दर्शाने के लिए इस लागत शब्द को, लागत जो वक्र है इसको एडजस्ट करेंगे। यदि हमने असामान्य लाभ दिखाना है तो लागत को बहुत कम दिखा देंगे, आगम को ज़्यादा दिखा देंगे। अगर हमने सामान्य लाभ दिखाना है तो इन दोनों को बराबर दिखा देंगे, और अगर हानि दिखानी है तो आगम को कम दिखा देंगे, लागत को ज़्यादा दिखा देंगे। तो ये एक छोटी सी ट्रिक है इन तीनों वक्रों को समझने की। तो हम वापस आ रहे हैं अपने टॉपिक पर। असामान्य लाभ क्या होता है? एक फर्म को संतुलन की स्थिति में असामान्य लाभ उस समय प्राप्त होंगे जब उद्योग द्वारा निर्धारित औसत आगम वक्र फर्म की औसत लागत से अधिक हो, यानी कि जो आगम वक्र है वो ज़्यादा है, लागत है वो कम है, तो फर्म को दोनों का डिफरेंस क्या हो गया, वो प्रॉफिट होगा फर्म को। अब इसको हम एक रेखा चित्र की सहायता से समझते हैं। तो अब हम अध्ययन कर रहे हैं असामान्य लाभ या सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। ये मैं आपको कर्व है वो अलग से भी बना के सिखाऊंगा भी हमने इन कर्व को कैसे बनाना है। पहले आपको थोड़ा सा इससे परिचय करवा देता हूँ। ओ एक्स अक्ष पर हमने वस्तु की मात्रा यानी उत्पाद, उत्पादन को या आउटपुट को प्रकट किया है, और ओ वाई अक्ष पर, ये हमारा ओ वाई अक्ष है, इस पर हमने किसको प्रकट किया है, रेवेन्यू और कॉस्ट को। जो ये पी पी वक्र है, ये जो हमारा पी पी वक्र है ये है हमारा ए, इसी वक्र पर ये फर्म का हमारा औसत आगम, सीमांत आगम और कीमत वक्र होता है। अब हमने लाभ दिखाना है, असामान्य लाभ दिखाना है, तो हम क्या करेंगे, लागत को इससे कम दिखा देंगे। तो ये लागत को हमने दिखाया, ये हमने दिखा दिया हमारा लागत कर्व को, इसको नीचे से, बिल्कुल नीचे से हम इसको दिखा देंगे। ये हो गया हमारा लागत कर्व, औसत लागत। हमें पता है कि जो सीमांत लागत वक्र है औसत लागत के न्यूनतम बिंदु पर ये काटता है, तो हम सीमांत लागत का जो न्यूनतम बिंदु वो पहले आता है और इसके न्यूनतम बिंदु से गुजरता है। ये सब बातें हैं हम पिछले अध्याय लागत वाले में पढ़ चुके हैं, इसलिए मैंने आपको उस टाइम भी बोला था कि आप इन वक्र को ध्यान से देखें, क्योंकि इनका जरूरत हमें आगे आने वाले टॉपिक जैसे इस पाठ में पड़ गई तो इसकी हमें जरूरत पड़ेगी। तो जहाँ ये लागत वक्र और आगम वक्र काटते हैं, ये संतुलन बिंदु हमारा हो गया ई। तो इस बिंदु पर फर्म का संतुलन होगा। इस बिंदु से हम क्या करते हैं, नीचे एक रेखा डालते हैं। तो जहां ये इस वक्र को काटता है लागत वक्र, ये फर्म की लागत है, वो फर्म की आगम है। तो ये जो फर्म को क्या हो गया है, ये जो इस एरिया में है ये ई ए बी पी जो है हमारा फर्म का असामान्य लाभ होगा, क्योंकि इस फर्म इस बिंदु पर फर्म की जो लागत है वो कितनी है, ए और एम, जबकि जो इनकम है वो है ई और एम। तो फर्म को ई ए के बराबर है वो लाभ प्राप्त हो रहा है और कुल फर्म ई ए प्रति इकाई और कुल लाभ फर्म का ई पी बी ए के बराबर प्राप्त होता है। अब इसकी थोड़ी व्याख्या पढ़ते हैं कि रेखा चित्र में ओ एक्स अक्ष पर हमने वस्तु की मात्रा तथा ओ वाई पर हमने आय और लागत को प्रकट किया। सीमांत लागत तथा ए सी हमारा औसत लागत वक्र, पी पी हमारा औसत आगम वक्र तथा सीमांत आगम वक्र है, क्योंकि पूर्ण प्रतियोगिता में ए आर ही हमारा एम आर होता है। मान लीजिए उद्योग द्वारा ओ पी कीमत निर्धारित की गई है, इस कीमत पर फर्म का संतुलन बिंदु ई होगा ये, जिस पर सीमांत लागत तथा सीमांत आगम बराबर है तथा सीमांत लागत वक्र सीमांत आगम वक्र को नीचे से काट रहा, दोनों शर्तें पूरी हो रही हैं। यहाँ पर संतुलन उत्पादन ओ एम होगा, उत्पादन के इस स्तर पर औसत लागत हमारी ई एम, औसत लागत औसत आगम हमारा कितना है ये ई से लेके एम तक, और जबकि औसत लागत होगी हमारी ए से लेके एम तक। लागत कम है, आगम ज़्यादा है, तो फर्म को क्या होगा, लाभ। इसलिए फर्म को ई ए प्रति इकाई सुपर नॉर्मल प्रॉफिट प्राप्त होंगे, असामान्य लाभ प्राप्त होंगे। और कुल जो सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होंगे वो हमारे ई ए बी पी के बराबर होगी। अतएव फर्म है बिंदु ई पर संतुलन में होगी, वह ओ एम मात्रा का उत्पादन करेगी और ई ए बी पी सामान्य लाभ है वो प्राप्त करेगी। अब इस ग्राफ को हम दूसरे तरीके से आपको बनाना सिखाते हैं कि ये ग्राफ है वो कैसे बनेगा, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट को हम कैसे दिखाएंगे। ये हमने ओ एक्स अक्ष पर हमने दिखा दिया आउटपुट और ओ वाई अक्ष पर हम दिखाएंगे कॉस्ट एंड रेवेन्यू। उद्योग ने मान लीजिए हमने ओ पी जो कीमत है वो उद्योग ने निर्धारित की है, तो ये फर्म का पी पी वक्र है जो उस वस्तु की कीमत को दर्शाता है, यही फर्म का औसत आगम वक्र है और यही फर्म का सीमांत आगम वक्र है। अब हमने संतुलन की दो शर्तें पढ़ी थी। संतुलन की दो शर्तें क्या थी कि जहां M R equal to M C, जहां एम आर और एम सी दोनों बराबर हों और एम सी वक्र एम आर को नीचे से काटे। ठीक है, ये हमने दोनों इस ऊपर वाली शर्त को बोलते हैं फर्स्ट ऑर्डर या आवश्यक शर्त, और इसको बोलते हैं हम पर्याप्त शर्त या सेकंड ऑर्डर कंडीशन। अब देखिए संतुलन बिंदु कैसे डिसाइड करेंगे। सबसे पहले हम दर्शाएंगे हम एसी, एसी को हम इसके नीचे से दर्शाएंगे। ये होगी हमारी औसत लागत वक्र। ये दो बिंदुओं पर काट रही है, यहाँ पर बिंदु ए, यहाँ पर बिंदु बी पर ये काट रही है। तो संतुलन यहाँ भी हो सकता है और यहाँ भी, लेकिन ये एसी वक्र हमने एसी पे नहीं, हमने एमसी को देखना, एमसी। तो हम एमसी कर्व और बनाएंगे। एमसी कर्व की अगर आपको ध्यान हो तो मैंने आपको दो शर्तें बताई थी। पहली शर्त क्या थी कि जो एमसी वक्र है एसी के न्यूनतम बिंदु से गुजरता है, और दूसरा था एमसी का न्यूनतम बिंदु एसी से पहले आता है। ये दो शर्तें मैंने आपको बताई थी, आपको ध्यान होगा। अब देखिए ये जो हमारा एमसी कर्व है, एमसी कर्व बनाएंगे, ये पहले हम एसी का न्यूनतम बिंदु डिसाइड कर लेंगे ताकि हमारा ग्राफ हो वो गलत नहीं हो, यानी हमने ये इस वक्र से ये गुजारना था। एमसी का न्यूनतम बिंदु पहले लगा के हम एमसी को कर्व। अब संतुलन के लिए आवश्यक शर्त है एम आर बराबर एम सी, एम आर ये एम सी, ये हमारा ब्लैक में हमारा एम आर, तो ये हो गया हमारा संतुलन बिंदु पी। अब देखिए इस बिंदु से हमारी एक लाइन जो ये नीचे, ये ओ एम हमारा उत्पादन होगा, जहां ये एसी कर्व को काट रहा है ये हमारा सुपर नॉर्मल प्रॉफिट का बिंदु आ जाएगा। ये जो टोटल एरिया है ये हमारा फर्म का क्या दर्शा रहा है, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। तो यहाँ इसको हम नाम दे दिया ए, इसको नाम दे दिया बी। तो फर्म की इस बिंदु पर इनकम, ये हमारा रेवेन्यू कर्व है, ये इनकम है हमारी इतनी ई से लेके एम तक, और लागत है हमारी ये इतनी ए और एम। लागत कम है, इनकम ज़्यादा है, तो फर्म को इतने ये लाभ प्राप्त हो रहे हैं, तो यही फर्म का है सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। अब हम बात करते हैं सामान्य लाभ या नॉर्मल प्रॉफिट के बारे में। जो उत्पादक के अल्पकालीन संतुलन की जो दूसरी जो शर स्थिति होती है वो होती है हमारी सामान्य लाभ, नॉर्मल प्रॉफिट। एक फर्म संतुलन की अवस्था में सामान्य लाभ उस समय प्राप्त करेगी जब फर्म के औसत लागत और औसत आगम बराबर हो जाए। तो हम इसमें क्या करेंगे, औसत आगम और औसत लागत को बराबर कर देंगे। तो रेखा चित्र में हम देख पा रहे हैं ओ एक्स पर हमने उत्पादन को दर्शा दिया, ओ वाई पर हमने रेवेन्यू और कॉस्ट को दर्शा दिया। पी पी हमारा क्या है, फर्म का जो आगम वक्र है, यही हमारा सीमांत औसत आगम, यही हमारा सीमांत आगम और यही हमारी कीमत होती है। तो संतुलन के लिए अब हम सामान्य लाभ दिखा रहे हैं। सामान्य लाभ दिखाने के लिए क्या करो, लागत और आगम को, औसत लागत और औसत आगम को बराबर दिखा दिया, यानी हमने इस औसत लागत को इस तरीके से बनाई है, इसको बिल्कुल टच कर रहा है, तो ये हमारा संतुलन बिंदु ई। और संतुलन दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, ए एम सी कर्व को इसके बिंदु से गुजार देंगे, तो ये है फर्म सामान्य लाभ या नॉर्मल प्रॉफिट। अब जैसा हमने पढ़ा था फर्म को भाई अल्पकाल में हानि भी हो सकती है, तो फर्म की हानि सहने की भी एक सीमा होती है, वो हम उस सीमा को अर्थशास्त्र की भाषा में बोलते हैं बंद करने का बिंदु। भाई हानि उठाने की एक लिमिट तो होती ही है, कोई आदमी कितना नुकसान सहन करेगा, तो उस लिमिट को बोला जाता है बंद करने का बिंदु। तो ये सारी चीज़ें अभी सीखते हैं। चलिए, उत्पादन की अवस्था में एक फर्म न्यूनतम हानि उस स्थिति में उठाएगी जब संतुलन की कीमत और औसत घटती बढ़ती लागत के बराबर हो, यानी जो आगम है वो इतना कम हो जाए कि वो वेरिएबल कॉस्ट तक पहुंच जाए। यदि अल्पकाल में भी उत्पादन बंद भी कर दिया जाए, भाई हमने ताला लगा के बंद कर दिया, कोई बात नहीं, तो भी फर्म को स्थिर लागतों का घाटा है वो उठाना पड़ेगा। क्यों भाई, हमने एक साल के लिए एक गोदाम किराए पे लिया था या दुकान किराए पे ली थी, तो दुकान चाहे खुले या बंद हो, दुकान का किराया तो लगेगा। तो ये क्या है, ये है फर्म की बंधी लागत। और फर्म चाहे उत्पादन करे या न करे, बंधी लागत का घाटा उसे उठाना ही पड़ता है। स्थिर लागत का घाटा ही न्यूनतम घाटा होता है। यदि उत्पादन जारी रखने पर उस फर्म को औसत घटती बढ़ती लागत या उससे अधिक कीमत प्राप्त हो जाए तो उत्पादन जारी रख करेगी, परंतु यदि कीमत घटती बढ़ती लागत से भी कम हो जाए तो फर्म को उत्पादन बंद करना पसंद करेगी। इसको हम थोड़ा सा और विस्तार से समझते हैं। बंद करने का बिंदु वह बिंदु है जिस पर फर्म को चाहे वो कुछ भी उत्पादन करे या बिल्कुल भी उत्पादन न करे या अल्पकाल में उत्पादन बंद कर दे, उसको एक समान हानि होती है। जो हमारा शट डाउन पॉइंट होता है, इस पॉइंट पर जो फर्म की हानि होती है, चाहे वो उत्पादन करे तो भी उतनी हानि, उत्पादन न करे तो भी उतनी हानि। अगर इससे नीचे भी चला गया, यानी इस शट डाउन पॉइंट से नीचे चला गया, तो फर्म उसको बंद कर देगी। तो बंद करने का बिंदु उस स्थिति को प्रकट करता है जिस पर फर्म की बाजार कीमत कम होकर जो हमारी औसत परिवर्तनशील लागत है ए वी सी, यानी इतनी गिर जाती है कि फर्म की ए वी सी के बराबर आ जाए। अन्य शब्दों में और सरल शब्दों में कहे तो बंद करने का बिंदु वह बिंदु जिस पर कीमत है औसत परिवर्तनशील लागत के बराबर हो जाती है, यानी कीमत इतनी गिर जाती है कि प्रॉफिट तो छोड़ो, हमारी परिवर्तनशील लागत भी पूरी नहीं होती।
अब एक छोटा सा नोट है, बंद करने की स्थिति से अभिप्राय एक फर्म द्वारा अपना उत्पादन सदैव के लिए बंद नहीं कर किया जाता। इसका अभिप्राय केवल अल्पकाल के लिए उत्पादन को स्थगित करने से है। जैसे ही टाइम बदल जाए, लाभदायक की स्थिति आ जाए, तो हम उत्पादन को दोबारा शुरू कर सकें। अब इसे बंद करने का बिंदु क्यों क्यों कहते हैं? इसे बंद करने का बिंदु इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस बिंदु पर फर्म को उत्पादन करने से जितनी हानि होती है उतनी ही हानि उत्पादन बंद करने से होती है। अब इसको समझते हैं एक रेखा चित्र से। ये है हमारा शट डाउन पॉइंट की व्याख्या। तो एज इट इज चलेगी। ओ एक्स पर हमने उत्पादन को दर्शाया है, ओ वाई पर हमने रेवेन्यू और कॉस्ट को दर्शाया है। अब जो हमारा सूत्र है वो वो क्या कहता है, अगर हमने हानि दिखानी है तो क्या करेंगे, लागत को आगम से ज़्यादा दिखा देंगे। ये पी पी हमारा क्या है, औसत आगम वक्र, सीमांत आगम वक्र और कीमत वक्र। हानि दिखानी हमने लागत को ज़्यादा दिखानी तो हम औसत लागत वक्र को ऊपर दिखा देंगे। ये हो गया हमारा औसत लागत। अब ये लागत ऊपर है, आगम कम है, तो फर्म को हानि हो रही है। तब हम करेंगे इसका संतुलन बिंदु। सबसे पहले बनाएंगे हम हमारी एमसी कर्व। ये गया हमारा एमसी कर्व, ये इस तरीके से। तो ये एमआर को ये यहाँ बिंदु ई पर काट रहा है, तो ये फर्म को क्या हो रहा है, संतुलन बिंदु है ई। अब इसी वक्र पर जो फर्म है ओ एम मात्रा का उत्पादन करेगी और इसको हम ऊपर बढ़ाएं तो जहां ये इस लागत वक्र को काटेगा ये है फर्म की हानि। तो इस स्थिति में फर्म को ये ई ए बी पी की हानि हो रही है। ये फर्म का क्या है, ये फर्म का हानि क्षेत्र है। इस क्षेत्र में फर्म को हानि हो रही है। अब सवाल आता है कि फर्म कहाँ तक हानि सहन करेगी। तो हानि सहन करने का जो बिंदु होता है वो होता है हमारा एवीसी से डिसाइड होगा। तो हम इस एसी और एमसी के बीच में एवीसी कर्व और बनाएंगे, इसका न्यूनतम बिंदु भी एमसी से गुजरेगा और ये इस तरीके से काटेगा। जहां ये एक दूसरे को काटते हैं ये है फर्म का शट डाउन पॉइंट। अब अल्पकालीन संतुलन की विभिन्न संभावनाएं। अतः अल्पकाल में एक फर्म घाटे या हानि की अवस्था में उस समय तक उत्पादन जारी रखेगी जब तक उसे न्यूनतम हानि अर्थात केवल बंधी लागतों का घाटा होगा। फर्म की न्यूनतम कीमतें घटती बढ़ती लागत के बराबर होगी। यदि कीमत इससे भी कम हो जाए तो क्या करेगी फर्म, उत्पादन को बंद कर देगी। अतः उत्पादन बंद करने वाली कीमत ही वह कीमत है जिसके नीचे कीमत जाने से फर्म अल्पकाल में उत्पादन नहीं करती, अर्थात उत्पादन बंद कर देती। इसीलिए इस बिंदु को बोला जाता है उत्पादन बंद बिंदु। पूर्ण प्रतियोगिता में उत्पादक के जो अल्पकालीन संतुलन को जो हमने ज्ञात किया है, कुल आगम और कुल लागत विधि तथा सीमांत आगम और सीमांत लागत विधि। अब इसको हम एक छोटी सी तालिका में शॉर्ट में डिसाइड देखते हैं कि ये कैसे कब जो उत्पादक की क्या स्थिति है वो होती है।
स्थिति है भाई फर्म कहाँ उत्पादन करेगी, कितना उत्पादन करेगी। पहले हम बात करेंगे कुल आगम और कुल लागत विधि की, फिर बात करेंगे हम सीमांत आगम और सीमांत लागत, जो हमने कल वाली क्लास, पिछली जो क्लास में करी थी पहली विधि। फर्म उत्पादन करेगी कब कब करेगी, यदि जो रेवेन्यू है वो लागत से ज़्यादा हो या रेवेन्यू है कुल घटती बढ़ती लागत के बराबर तक रहे। अधिकतम लाभ करने के लिए फर्म कितना उत्पादन करेगी, जहां टीआर और टीसी का अंतर है वो अधिकतम होगा। फर्म को असामान्य लाभ कहां प्राप्त होगा, यदि रेवे, टोटल रेवेन्यू ज़्यादा हो किससे, टोटल कॉस्ट से। ये तो वही सिंपल सी बात है। सामान्य लाभ कहाँ होगा, जब टोटल रेवेन्यू और टोटल कॉस्ट बराबर हो जाए। हानि कब होगी, इसका उल्टा, जब रेवेन्यू है कॉस्ट से कम हो जाए। और उत्पादन बंद कहाँ करेगी फर्म, जहाँ रेवेन्यू है टोटल वेरिएबल कॉस्ट के बराबर आ जाए। अब हम बात करते हैं सीमांत आगम और सीमांत लागत विधि, यानी कि जो हमने आज सीखा। इसमें हम इसको देखते हैं, औसत को देखते हैं, औसत आगम और औसत लागत को। फर्म उत्पादन करेगी कब करेगी, जब रेवेन्यू ज़्यादा हो या लागत के बराबर हो, जब एम आर ए बी सी के बराबर या ज़्यादा हो, इस स्थिति तक फर्म है वो उत्पादन करना पसंद करती है। अधिकतम लाभ कहाँ होगा, जहाँ एम आर बराबर एम सी और एम सी वक्र है वो बढ़ने लगता है, वो फर्म का अधिकतम बिंदु पॉइंट होता है। इसके बाद कब फर्म को असामान्य लाभ होगा, असामान्य लाभ कब होंगे, जब रेवेन्यू से ज़्यादा होंगे। सामान्य लाभ जब रेवेन्यू और कॉस्ट बराबर होंगे, और हानि जब रेवेन्यू है कॉस्ट से कम हो जाएंगे। और बंद करने का बिंदु कहाँ होगा, जहाँ रेवेन्यू है इतना कम हो जाए कि वो औसत वेरिएबल लागत के बराबर पहुंच जाए। तो ये थी हमारी शॉर्ट टर्म में फर्म के लाभ के उत्पादन की विभिन्न संभावनाएं, असामान्य लाभ, सामान्य लाभ और हानि। अब हम अध्ययन करेंगे उत्पादक का दीर्घकालीन संतुलन। दीर्घकाल समय की वह अवधि है जिसमें पूर्ति को मांग के अनुसार कम या अधिक किया जा सकता है। नई फर्में उद्योग में प्रवेश कर सकती हैं, पुरानी फर्में उद्योग को छोड़ सकती हैं। उद्योग की वर्तमान फर्में आवश्यकता अनुसार अपने प्लांट को छोटा या बड़ा कर सकती है। तो ये सब दीर्घकाल की विशेषताएं होती हैं। तो दीर्घकाल में भी फर्म संतुलन की स्थिति में उसी टाइम होगी, सेम वही जहां हमारा सीमांत लागत वक्र, लेकिन ये कौन सा होगा, दीर्घकाल का सीमांत आगम वक्र, कौन से दीर्घकाल के आगम वक्र के बराबर हो, और दीर्घकालीन सीमांत लागत वक्र सीमांत आगम वक्र को नीचे से काटे, इसको बोला जाता है एल एम सी सी, यानी long run marginal cost curve.
दीर्घकाल में क्या होगा? दीर्घकाल में संतुलन की स्थिति में फर्म को केवल सामान्य लाभ ही प्राप्त होंगे। क्यों? क्योंकि यदि मान लीजिए उस बाजार में फर्में मोटा प्रॉफिट कमा रही हैं तो दीर्घकाल है तो नई फर्में आ जाएंगी। मान लीजिए उस बाजार में हानि हो रही है तो क्या होगा, दीर्घकाल है तो फर्में अपना उत्पादन है वो बंद कर सकती हैं या अपना व्यवसाय बदल सकती है, तो क्या होगा, कुछ फर्में बाजार छोड़कर चली जाएंगी और अंत में क्या होता है, सामान्य लाभ की स्थिति ही होती है। यदि दीर्घकाल में फर्मों को असामान्य लाभ मिलेंगे, यदि मान लीजिए दीर्घकाल में मोटे लाभ होंगे तो पुरानी फर्में अपने उत्पादन में वृद्धि कर देंगी या नई फर्में उद्योग में आ जाएंगी, तो इससे क्या होगा, वस्तु की पूर्ति बढ़ जाएगी और कीमत में कमी होगी। कीमत में कमी होने होने के कारण क्या होगा, फर्म को सामान्य लाभ ही प्राप्त होंगे। अब मान लीजिए इसकी फर्म दीर्घकाल में फर्मों को हानियां हो रही हैं तो क्या होगा, कुछ फर्म है वो उद्योग छोड़कर चली जाएंगी, बाकी फर्में अपने उत्पादन की मात्रा कम कर देंगे, तो इससे क्या होगा, पूर्ति में कमी होगी। पूर्ति कम होगी तो कीमत फिर से बढ़ेगी और फर्मों को फिर से सामान्य लाभ ही प्राप्त होने लगेंगे। अतः दीर्घकाल की स्थिति में फर्म को केवल सामान्य लाभ ही प्राप्त होंगे। तो पेपर में सवाल आ गया, निम्न में से पूर्ण प्रतियोगिता में कब फर्म को सामान्य लाभ ही प्राप्त होते हैं, तो इसका जवाब होगा केवल दीर्घकाल में। अल्पकाल में तो असामान्य लाभ, सामान्य लाभ और हानि तीनों हो सकते हैं, लेकिन दीर्घकाल में केवल और केवल सामान्य लाभ के। जबकि अल्पकाल में फर्म को असामान्य लाभ, सामान्य लाभ और हानि तीनों चीज हो सकती हैं। अब दीर्घकालीन संतुलन को थोड़ा और पढ़ते हैं। दीर्घकालीन संतुलन की स्थिति में एक फर्म न्यूनतम औसत लागत पर उत्पादन करेगी। इस प्रकार दीर्घकालीन संतुलन की स्थिति में एक फर्म की न केवल दीर्घकालीन सीमांत लागत तथा सीमांत आगम ही एक दूसरे के बराबर नहीं होंगे, बल्कि दीर्घकालीन औसत लागत के न्यूनतम बिंदु तथा औसत आगम तथा कीमत भी बराबर होंगे, क्योंकि फर्म को केवल सामान्य लाभ ही प्राप्त होते हैं। तो दीर्घकाल में संतुलन क्या होगा, शॉर्ट टर्म मार्जिनल कॉस्ट है वो होगा लॉन्ग टर्म मार्जिनल कॉस्ट के बराबर, और वही होगा हमारा सीमांत लागत के बराबर, वही हमारा औसत आगम के बराबर, वही कीमत के बराबर। और ये सारे कहाँ होंगे, जहाँ पर औसत लागत है वो न्यूनतम होगी दीर्घकाल की, और वही शॉर्ट टर्म की औसत। तो सारे बिंदु एक ही वक्र पर होते हैं। तो अब हम एक ग्राफ से समझते हैं इसको। रेखा चित्र में एल ए सी, ये हमारा हो गया एल ए सी, ये ये है हमारा एल ए सी दीर्घकालीन औसत वक्र यानी लॉन्ग टर्म एवरेज कॉस्ट। यह अल्पकालीन औसत लागत वक्र की तुलना में चपटा होता है, यानी अल्पकालीन वाला हमारा थोड़ा इस प्रकार होता है। ये ये जबकि थोड़ा चपटा होता है, यानी फैला हुआ होता है। इसका कारण यह है कि ये हमारा शॉर्ट टर्म एवरेज कॉस्ट और ये हो गया हमारा लॉन्ग टर्म एवरेज कॉस्ट। दीर्घकालीन औसत लागत वक्र अल्पकालीन औसत लागत वक्रों का योग होता है, अतः सभी अल्पकालीन औसत लागत वक्रों को बाहर से घेर लेती है। इसी वजह से दीर्घकालीन औसत लागत वक्र को लिफाफा वक्र भी यानी एनवलप कवर भी कहा जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, बार बार पूछा जाता है। लिफाफा वक्र क्या होता है? लॉन्ग टर्म एवरेज कॉस्ट को लिफाफा वक्र कहा जाता है, एनवलप कहा जाता है, क्योंकि ये सारे जो शॉर्ट टर्म के औसत लागत वक्र होते हैं उनको चारों ओर से घेर लेता है ऐसे, यानी उनको एनवलप कर लेता है, इसलिए इसको बोला लिफाफा वक्र। एलएमसी हमारा दीर्घकालीन सीमांत लागत वक्र तथा एसएमसी हमारा अल्पकालीन सीमांत लागत वक्र। ये हो गया हमारा एलएमसी और ये हो गया हमारा एसएमसी और ये हो गया हमारा एसएसी। इस तरह से हमारे इस बिंदु ई पर ये सारे वक्र पॉइंट बराबर होते हैं और हमें पता संतुलन के लिए एम आर बराबर एम सी और ये इसको नीचे से काटे। फर्मों का प्रवेश और फर्मों का छोड़ना, ये भी अभी हमने पढ़ा। यदि फर्म और दीर्घकाल में यदि पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में फर्मों को मोटा लाभ हो रहा है तो क्या होगा, नई फर्में आएंगी, नई फर्में आएंगी तो क्या होगा, बाजार में पूर्ति बढ़ेगी, बाजार में पूर्ति बढ़ेगी तो कीमत कम होगी, तो इसकी वजह से क्या होगा, फर्मों के लाभ कम हो जाएंगे और वो किस लेवल पर जाकर रुकेंगे, सामान्य लाभ पर। इसी तरह मान लीजिए दीर्घकाल में उस उद्योग में हानि हो रही है, हानि हो रही है तो क्या होगा, कुछ फर्में बाजार छोड़कर चली जाएंगी, तो क्या होगा इस और जो पुरानी फर्में जो बच गई वो अपना उत्पादन कम कर देंगी क्योंकि लाभ ही नहीं हो रही, तो क्या होगा, बाजार में उसकी पूर्ति कम हो गई, पूर्ति कम हो गई तो उसकी कीमत बढ़नी शुरू होगी और उसी लेवल पर जाकर रुकेगी जहां फर्म को सामान्य लाभ है वो प्राप्त। तो अब हम अध्ययन करेंगे फर्मों का प्रवेश और बाजार को छोड़ना, entry and exit of firm. दीर्घकाल में अधिकतम लाभ कमाने वाली सभी फर्में वस्तु का उत्पादन उस स्तर पर करेंगी जिस पर फर्म का जो कीमत है वो औसत लॉन्ग टर्म सीमांत लागत के बराबर हो जाए तथा औसत लागत है वो हो। फर्मों का प्रवेश, फर्मों का प्रवेश कब होगा, entry of firms, attraction of higher price. फर्में क्यों आएंगी, ऊंची कीमत की वजह से आएगी, मोटे लाभ की वजह से आएगी। अल्पकाल में फर्म को असामान्य लाभ हो सकते हैं। ऐसी स्थिति में जो शॉर्ट टर्म एवरेज कॉस्ट है वो कीमत रेखा से नीचे होता है, परंतु दीर्घकाल में असामान्य लाभ को बनाए नहीं रखा जा सकता। क्यों? क्योंकि दीर्घकाल है, नई फर्में आ सकती हैं, फर्म अपना उत्पादन का पैमाना बढ़ा सकती है, पूर्ति बढ़ गई, पूर्ति बढ़ गई तो कीमत कम हो जाएगी। कैसे देखते हैं, रेखा चित्र में हमने उद्योग और फर्म दोनों का संतुलन है वो दिखाया। ये हमारा दिखा रहा है क्या, फर्म का संतुलन, ये क्या दिखा रहा है हमारा।
संतुलन। उद्योग में अन्य फर्मों की बातें फर्म को असामान्य लाभ अर्जित करते हुए दिखा है। ये हमने फर्म को क्या असामान्य लाभ दिखा दिया, यानी फर्म है वो इतना असामान्य लाभ है वो कमा रही है। इन लाभों को छायादार भाग P zero A B P one से दिखाया। ये हमारा पी वन, ये हमारा पी जीरो, ये जो क्षेत्र है ये हमारा क्या दिखा रहा है, फर्म का असामान्य लाभ दिखा रहा है। परंतु इन लाभों को जो फर्म दीर्घकाल में प्राप्त नहीं कर सकती, दी हुई कीमत ओ पी जीरो पर उद्योग का उत्पादन एन जीरो होता है। इसे ये जो हमारी कीमत है इस पर फर्म का जो उत्पादन है वो कितना है, तथा फर्म का उत्पादन एक्स जीरो, ये फर्म का उत्पादन ये हमारा एक्स जीरो और उद्योग का है ये ओ जीरो। यह इससे क्या होगा, यह अन्य उद्योग में काम करने वाली फर्मों को अपनी ओर आकर्षित करेगा। इसके फलस्वरूप क्या होगा, उद्योग का पूर्ति वक्र दाईं ओर से सरक कर एस वन एस वन हो जाएगा। पूर्ति बढ़ने से उद्योग की नई कीमत ओ पी जीरो से घटकर ओ पी वन हो जाएगी और कीमत का ओ पी वन कीमत पर फर्म का उत्पादन घटकर एक्स वन हो जाता है और प्रत्येक फर्म वो एस के न्यूनतम बिंदु पर उत्पादन वो करेगी। क्या हुआ इससे, ये जो फर्म थी, ये जो फर्म थी असामान्य लाभ प्राप्त कर रही थी ये इतना, इस वजह से जो जो डिमांड सप्लाई का जो बिंदु था वो हमारा ये था ई। अब फर्म को इतना लाभ हो रहा है, इस लाभ को देख के अन्य फर्में बाजार में आए तो बाजार में पूर्ति बढ़ गई, तो पूर्ति बढ़कर हमारा हो गया एस वन और एस वन कर्व। अब इसकी वजह से क्या हुआ, ये नया संतुलन बिंदु ये ई वन हो गया, इस पर बिंदु पर फर्म को वही फिर से सामान्य लाभ ही प्राप्त होंगे। तो ये था हमारा फर्म की एंट्री। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। यह महत्वपूर्ण है कि उद्योग में नई फर्मों के प्रवेश की प्रक्रिया जब तक जारी रहेगी जब तक कीमत घटकर ओ पी वन नहीं हो जाती या अतिरिक्त लाभ या असामान्य लाभ समाप्त नहीं हो जाते। यह भी ध्यान देने वाली बात है कि भले ही फर्म पहले से कम उत्पादन एक्स जीरो की बजाय एक्स वन कर रही है, परंतु उद्योग की कुल पूर्ति एन जीरो से बढ़कर एन वन हो जाती। फर्मों का उद्योग को छोड़ना या कम कीमत द्वारा बाधित, तो अल्पकाल में होने वाली हानियां फर्मों को बाध्य करती है कि वो दीर्घकाल में उद्योगों को छोड़कर बाहर चली जाए। सभी फर्म उस कीमत पर काम कर रही हैं जो ऐसे ऐसी कम है और शॉर्ट टर्म वेरिएबल कॉस्ट से ज़्यादा, इसलिए फर्में हानि उठाते हुए भी कार्य कर रही हैं, परंतु फिर भी कीमत से वह घटती बढ़ती लागत ही निकाल पा रही है। इसलिए जब कीमत बंद करने वाले स्तर से ऊपर रहे तो फर्म उत्पादन जारी रखेगी और दीर्घकाल में क्या होगा, दीर्घकाल में फर्म को फिर से सामान्य लाभ प्राप्त है वो शुरू हो जाएंगे। कैसे, ग्राफ से देखते हैं।
ये हमारा ग्राफ दो पार्ट में बनेगा। ये हमारा फर्म का संतुलन दिखा रहा है और ये हमारा उस उद्योग का संतुलन है वो दिखा रहा है। रेखा चित्र से स्पष्ट है कि प्रत्येक फर्म हानि उठाते हुए कार्य कर रही है। ये जो हमारा हानि कर्व दिखा रहा है पी जीरो पर अभी वर्तमान में पी जीरो हमारा संतुलन बिंदु, ये यहाँ पर फर्म है वो बाजार में, ये हमारा संतुलन बिंदु बाजार का ई, बाजार में कुल मात्रा एन जीरो, फर्म की कुल जो मात्रा है वो एक्स जीरो होगी। अब यहाँ पर क्या हो रही है, फर्म की जो लागत, ये लागत हमारी वो ज़्यादा है, फर्म को क्या होगा, हानि होगी। हानि हो रही है फर्म को तो ये फर्म को कुल हानि हो रही है, परंतु ये वेरिएबल कॉस्ट से ज़्यादा होने की वजह से फर्म इस हानि को उठाती रहेगी, क्योंकि सेट डाउन पॉइंट से ज़्यादा है तो फर्म है वो अपनी उत्पादन जारी रखेगी। अब दीर्घकाल है तो क्या होगा, कुछ फर्में बाजार छोड़कर बाहर चली जाएंगी, तो बाजार फर्में थोड़ी चली गई तो बाजार में पूर्ति कम होगी, पूर्ति कम होगी और अंत में फिर से संतुलन बिंदु कीमत बढ़ने से संतुलन कीमत वो P1 हो जाएगी और नया संतुलन वक्र है, पूर्ति वक्र, वो S1, S1 होगा। इस कीमत पर फर्म को केवल सामान्य लाभ ही प्राप्त होंगे। अब इसमें क्या होता है, फर्म का तो अपना उत्पादन बढ़ जाता है परंतु उद्योग का जो उत्पादन है वो घट जाता है। इसका वजह, इसका कारण क्या है, इसकी वजह से, इसका कारण है उद्योग की कुछ फर्में बाजार छोड़कर चली गई थी। प्यारे बच्चों, ये थी हमारी आज की क्लास। आज की क्लास में हमने क्या क्या सीखा, अल्पकालीन संतुलन के विभिन्न प्रकार सीखे हमने, कौन कौन से असामान्य लाभ हो सकते हैं फर्म को, सामान्य लाभ हो सकते हैं, न्यूनतम हानि हो सकती है, और हानि के साथ ही जुड़ा हुआ हमारा क्या है, बंद करने का बिंदु। उसके बाद हमने विभिन्न अवस्थाओं को तुलनात्मक अध्ययन किया, हमने लॉन्ग टर्म में फर्म का संतुलन सीखा और एक छोटा सा पॉइंट और सीखा, entry and exit of firms. तो ये थी हमारी आज की class. Economics online class YouTube channel से ले रही है। आज की क्लास है वो हम यहीं पर एंड करते हैं। तो सभी बच्चों को जय हिंद, जय भारत।